नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ chane ki Dal। बिल्कुल सादी स्टाइल, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही आसानी से बनने वाली है ये दाल। और इस दाल को मैं घी में बनाऊंगी, वो भी देसी घी में। तो चलिए हम आगे प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। chane ki Dal को मैंने रात भर के लिए भिगो दी थी और इसको मैं धुल करके साफ़ कर ली हूँ। आप देख सकते हैं ये फूल कर बहुत ही बढ़िया तैयार हो रखी है। इसको मैं एक कट करके आपको दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फूल के तैयार हो चुकी है। और अब इसमें डालने के लिए कुछ मसाले देख लेते हैं, जैसे तेज़पात, चार मैंने लाल मिर्च ले रखी हूँ सूखी, और इसमें पोस्ता दाना है, जायफल है, दालचीनी है, जावित्री है, चक्री है और शाह जीरा है, जीरा है, पोस्ता दाना है और जायफल है। इन सभी को मैं सिलबट्टे से पीस के तैयार करूँगी। और कढ़ाई जो है मैंने गैस पे रख दी हूँ। कढ़ाई जो गर्म हो चुकी है, अब इसमें मैं एक करछी घी डाल दूँगी, वो भी देसी घी। आ घी जो है जितनी हम chane ki Dal लेते हैं उसका आधा हिस्सा इसमें हमें घी डालना पड़ता है, पर मैं घी थोड़ा कम डाल रही हूँ। और इसमें अब डाल दी हूँ तेज़पात और कुछ खड़े मसाले, जैसे बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च, दालचीनी और चक्री, और तीन मैंने लाल मिर्चा सूखा डाल दी हूँ। इसको मैं हल्का सा भून लूँगी। तो इस दाल को बनाने के लिए chane ki Dal जितनी रहती है उतनी प्याज लगता, उसका आधा हिस्सा हमें घी डालना रहता है, तब ये बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होती है। क्योंकि शादियों में इसी तरीके से बनाई जाती है। तो हमने प्याज को डाल दिए हैं, अभी प्याज को भून लेते हैं। तो हम प्याज को अच्छी तरह से चलाते हुए भून करके तैयार कर लेते हैं। और अब इसमें हम एक चम्मच अदरक और लहसुन के पेस्ट को डाल देंगे। लहसुन को आप बढ़ा सकते हैं और इसको हम चलाते हुए भून लेते हैं। तो आप देख सकते हैं प्याज जो हल्की फुल्की भून चुकी है। और अब इसमें मैंने जो सिलबट्टे से मसाला पीस के तैयार करी थी उसको मैं डाल दी हूँ। तो मसाले में मैंने हल्दी नहीं पीसी थी, तो इसलिए मैं एक छोटा चम्मच इसमें Haldi Powder डाल देती हूँ। और एक खाने वाले चम्मच से कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी, जिससे कलर बहुत ही अच्छा आए। और इसको मैं मिलाते हुए भून लूँगी। मसाले को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है।
जितनी अच्छी तरह से आप चलाते हुए भूनेंगे, उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। और इस chane ki dal को आप अगर एक बार बना के खा लेंगे तो मछली मीट खाना छोड़ देंगे, क्योंकि बहुत ही टेस्टी होती है। तो इसको मैं चलाते हुए अच्छी तरह से भून करके तैयार करूँगी। तो आप देख सकते हैं घी जो है ऊपर मसाले को भूनने से ऊपर दिख रहा है। और अब इसमें मैं chane ki dal, दाल डाल दूँगी। इसको मैं मिला लेती हूँ। इस वीडियो को आप बीच में ना छोड़िए, इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आपके समझ में आएगा। तो इसको मैं चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेती हूँ। और अब इसमें मैं पानी डाल दूँगी, जो मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुके थे। तो पहले पानी मैं थोड़ा सा ही डालूँगी और इसको मैं मिला लेती हूँ। तो जितना मैं पानी डाली हूँ इतना पक करके सब्जी तैयार होनी चाहिए। तो इसमें मैं पानी थोड़ा और डालूँगी, जिससे बहुत ही अच्छी तरह से chane ki dal पक जाए। तो मैंने पानी और डाल दी हूँ, इसको और अच्छी तरह से मैं मिला लेती हूँ। और अब इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी और इसको मैं कुछ देर पकाऊँगी। तो नमक को मैं मिला लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं chane ki dal की सब्ज़ी अच्छी तरह से पक रही है। अब इसी समय मैं दो चम्मच मावा डाल दूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप नहीं डालिए। और एक चम्मच खाने वाले चम्मच से मैं चिकन मसाला डाल दी हूँ। और ये मैंने प्याज को फ्राई करके तैयार कर रखी हूँ, इसको भी मैं इसी में डाल देती हूँ। और अब इसमें मैं कस्तूरी मेथी को क्रश करके डाल दूँगी।
और इसको मैं मिला लेती हूँ। और इसे मिला करके मैं इसको कवर करके कुछ देर और पका लूँगी। तो इसको मैं अच्छी तरह से पका के तैयार कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं chane ki dal जो है लगभग पक करके तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसी तरीके की जो ग्रेवी हमें चाहिए, इतनी न ज़्यादा सूखी और न ज़्यादा तरी वाली। और chane ki dal बहुत ही अच्छी से गल चुकी है, आप देख सकते हैं। तो chane ki dal की सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है और ऊपर से मैं धनिया की गार्निश कर देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रखा है। और अब इसे मैं सर्व कर लूँगी। तो मैंने एक थाली में सभी को सर्व कर ली हूँ chane ki dal को और ऊपर से धनिया की पत्ती डाल देती हूँ। आपको मैं इसे उठा करके भी दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बन के तैयार हो रखी है। और अब इसे मैं लाइट को बंद कर देती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका कलर। लाइट बंद करने के बाद इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो आप देख सकते हैं लाइट बंद करने के बाद। तो अगर आपको ये chane ki dal की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर कोई कमियां हैं तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं एक नई एक पुरानी रेसिपी के साथ। नमस्कार।